एक बर्फीली रात की बात है, जब श्वेत बर्फ धरा पर झिलमिला रही थी, वहां एक छोटा सा गांव था। गांव में रहने वाले बच्चे सोच रहे थे कि कैसे इस सर्दी में वे मनोरंजन कर सकते हैं। गोलू नामक एक बच्चे ने सभी को बुलाया और कहा, चलो हम एक राजा या रानी बनेंगे और इस बर्फीली दुनिया में अपने राजमहल में खेलेंगे। अब उन सभी दोस्तों ने मिलकर बर्फ का एक घर बनाया तथा उसे अपने परिश्रम से सुंदर सुसज्जित किया। अब सभी दोस्त उस राजमहल में एकत्रित होकर खेलते थे, जो कि बर्फ का बना हुआ बहुत सुंदर घर था, जिसे उन्होंने नाम दिया था इग्लू। उन्होंने हर बच्चे को एक एक कार्ड दिया जिसमें उनकी उपाधि लिखी थी। सब खुशी खुशी राजा और रानी बन गए और शीतकालीन महीने की रातों में वे अपने राजमहल में खेलते रहे। जब बर्फ ने गांव को सफेद सजाया तो उनकी दुनिया भी खूबसूरत और रंगीन हो गई।